नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे cryptocurrency बिल के बारे में और यहाँ पे एक चर्चा हुई है जो कि आप लोगों का कॉइन स्विच कुबेर के जो सीईओ हैं उनके द्वारा कुछ जो है चर्चा की गई है और उसका एक न्यूज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। ठीक है, तो आप लोगों को काफ़ी बे हो सकता हो तसल्ली मिले और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगे उस न्यूज़ को देख करके, क्योंकि आजकल का जो माहौल बना हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा एकदम से डिस्टर्ब करने वाला है और आप लोगों में से कई लोग होंगे जो काफ़ी ज़्यादा परेशान होंगे। तो इस चीज़ को ले करके आप लोगों को थोड़ा सा एक न्यूज़ बताऊँगा और उसको आप लोगों के साथ साझा करूँगा, तो वो न्यूज़ शायद आप लोगों को अच्छा लगे। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को यहाँ पे Puppy Inu कॉइन के बारे में थोड़ा सा अपडेट करना चाहूँगा। दोस्तों Puppy Inu कॉइन जो है आ, आप लोगों को बता दें कि इसका सिर्फ अभी तक एक इस केवल एक दिन बचा हुआ है इसके प्री सेल का। ठीक है, तो अगर आप इसको बाई वगैरह करना चाहते हो तो इसको बाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको टेलीग्राम आपको वेबसाइट का लिंक दे दूँगा। ठीक है, वेबसाइट के लिंक को मैं आप लोगों को दे दूंगा, आप लोग डिस्क्रिप्शन से ले करके और इसको आप लोग चाहो तो यहाँ पे इसको बाई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन का लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूंगा आपको इस वेबसाइट का। आप लोग इसको आना और यहाँ पे इस वेबसाइट को विज़िट करोगे। वेबसाइट को विज़िट करने के बाद आप लोगों को सिंपली सा यहाँ से इसकी वेबसाइट को कॉपी कर लेना है। वेबसाइट को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जब आप कॉपी कर लोगे तो उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि मात्र सत्रह दिन सत्रह घंटे बचे हुए हैं। अगर आप लोग इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो सत्रह घंटा ही सिर्फ बचा हुआ है। ठीक है, तो इसको बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से चले जाना और इसको कॉपी करने के बाद आप लोगों को सिंपली सा ट्रस्ट वॉलेट में चले जाना है। ट्रस्ट वॉलेट में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे डी ऐप्स का एक ऑप्शन मिलेगा। आप लोगों को डी ऐप्स में जा करके इसकी वेबसाइट को यहाँ पे वेबसाइट के लिंक को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे अगर आप लोगों को इथेरियम का सिंबल मिलेगा तो इथेरियम को हटा करके आप लोगों को स्मार्ट चेन सेलेक्ट कर लेना है। याद रखिएगा कि स्मार्ट चेन में आपका बैलेंस होना चाहिए। ठीक, जब ये वेबसाइट दोबारा से रिफ्रेश हो जाएगी दोस्तों तो यहाँ पे प्री सेल का एक ऑप्शन मिलेगा, आप लोगों को प्री सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे इस तरीके के डेस्क में पहुँच जाओगे। आप देख सकते हो यहाँ पे कुल हमने तीन अरब चौबीस करोड़ पचास लाख टोकन यहाँ पे बाई करके रखा हुआ है। आप लोगों को बाई करने के लिए यहाँ पे कितनी बीएनबी का आप बाई करना चाहते हैं, यहाँ से आप उस बीएनबी को फिल कर देना और यहाँ से फिर आप लोगों को एक्सक्यूट करने के लिए इस बटन को दबा देना। ठीक है, बाई करने के लिए जब इस बटन को आप दबा दोगे उसके बाद से नीचे आप लोगों को एक अप्रूव का ऑप्शन मिलेगा, आप लोग अप्रूव करके और इसको बाई कर सकते हो। दोस्तों इसको प्री सेल को ख़त्म होने में मात्र आप लोगों का सत्रह घंटा बचा हुआ है।
ठीक है दोस्तों, सत्रह घंटा पैंतालीस मिनट यहाँ पे बचा हुआ आप देख सकते हो। जो भाई लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, आप चाहो तो अपने मर्जी के हिसाब से, अपनी इच्छा के अनुसार आप लोग बाई कर सकते हो। यहाँ पे मैं ये नहीं कहूँगा कि कितने का आप बाई करो, आप जितने का भी बाई करना चाहो आप बाई कर सकते हो। आगे चल करके ये आप लोगों को काफ़ी अच्छा रिटर्न देने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसकी जो लिस्टिंग होने वाली है वो मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पे जो इसकी लिस्टिंग होने वाली है वो आप लोगों की एजेड बिट पे वगैरह पे होने वाली है। ठीक है, एजेड बिट पे इसकी लिस्टिंग होने वाली है। साथ ही साथ इसकी जो बर्निंग है, बर्निंग भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी होने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। और टोकन अभी तक जो लॉक, आपका टोकन जो है यहाँ पे लॉक हो जाएगा। ठीक है, टोकन यहाँ पे लॉक रहेगा आपका। आप देख सकते हो कि मेरे टोकन्स यहाँ पे लॉक हैं और ये टोकन्स जो अवेलेबल हो रहे हैं, जो मेरे टोकन्स हैं, ये जब क्लेम करेंगे और क्लेम करने का जो ऑप्शन आएगा वो सत्रह घंटे के बाद आएगा। सत्रह घंटे के बाद आप इसको क्लेम करोगे तो ये आपके ट्रस्ट वॉलेट में शो होने लगेगा। ठीक है, ये छोटी सी जानकारी थी जिसे मैं वीडियो के पहले बता देता हूँ, बता दिया हूँ। अगर आप लोग इसको बाई करना चाहो तो बाई कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। दोस्तों अब चलते हैं हम उस न्यूज़ की तरफ जो काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को हिम्मत देने का काम करेगी और काफ़ी कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। तो चलिए हम उस न्यूज़ की तरफ। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे इंडिया टीवी की तरफ से एक, इंडिया टीवी की तरफ से एक न्यूज़ है जो कि यहाँ पे इसका जो हेडिंग बनाया गया है वो भारत में क्या है क्रिप्टो का भविष्य, जाने कॉइन स्विच के जो सीईओ हैं आशीष सिंघल जी, आशीष सिंघल जी के साथ। ठीक है, तो यहाँ पे न्यूज़ की बात करते हैं तो न्यूज़ पढ़ने के लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, आते हैं और बताते हैं आप लोगों को। आप साथ ही साथ इसका लिंक भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग चाहना तो इसको भी खोल करके यहाँ पे पढ़ सकते हो। ठीक है, और अगर आप चाहो तो वीडियो को थोड़ा सा स्पीड स्लो करके आप लोग खुद से भी इसको पढ़ सकते हो हमारी आवाज़ को डाउन करके। ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं cryptocurrency पर संसद में पेश किए जाने वाले नए बिल को लेकर के हाल के समाचारों में एक भ्रम की स्थिति बनी हुई है। शुरुआत में इससे घबराहट का माहौल बना था। देश में cryptocurrency निवेशकों ने बिकावली शुरू कर दी, मतलब बेचना शुरू कर दिया, क्योंकि बैन की आशंका बढ़ गई है। ऐसे में भारत में क्रिप्टो का भविष्य क्या है? क्या देश में वास्तव में cryptocurrency पर बैन लगेगा? सरकार जो बिल लाने की योजना बना रही है वह किस तरह का है? क्या मुझे cryptocurrency में निवेश जारी रखना चाहिए? ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो बहुत सारे लोगों के दिमाग में है, क्योंकि cryptocurrency को लेकर के लाखों भारतीयों का कारोबार और निवेश जारी है। ठीक है, ऐसे कुछ बड़े प्रश्न किए गए हैं उनके उनके आशीष सिंघल जी के साथ। ठीक है, ask me anything A M A किया गया था उनके साथ। तो यहाँ पे यहाँ पे इन्होंने क्या बताया कि इनसे जो पहला प्रश्न किया गया, आप देख सकते हो कि इनका जो पहला प्रश्न था यहाँ पे वो था कि प्रस्तावित बिल का भारत में क्रिप्टो के लिए क्या मतलब है। ठीक है, प्रस्तावित जो बिल होने वाला है, जो आने वाला बिल है, उसका ले करके भारत में क्रिप्टो के लिए क्या मतलब है। ठीक है, तो इस पे आशीष जी ने क्या कहा, कि चलिए पहले प्रस्तावित crypto bill का इतिहास समझते हैं। हमें केवल बिल के शीर्षक की जानकारी है, ठीक है। क्या है? बिल के शीर्षक की जानकारी है केवल, जो पिछले साल लाए जाने वाले बिल के समान ही है, ठीक है। हालांकि वह बिल संसद में प्रस्तुत नहीं किया गया था और चीज़ें तब काफ़ी अलग थीं। मौजूदा स्थितियों की बात की जाए तो भारत में क्रिप्टो कम्युनिटी इस अवधि में तेज़ी से बढ़ी है और लाखों लोग अब कॉइन स्विच और अन्य एप्लीकेशन का हिस्सा हैं। क्रिप्टो को अब एक एसेट क्लास के तौर पर देखा जा रहा है और इसे केवल एक करेंसी की तरह ही नहीं मानना चाहिए। यह भविष्य में गूगल, अमेजॉन आदि की तरह बन सकता है, ठीक है दोस्तों। तो आप सोचिए कि किस तरीके से ये बैन हो सकता है। तो अब उसके बाद से अब यहाँ पे जो बाद में कहा गया कि सरकार क्रिप्टो के कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कर रही है और इसके साथ ही उसकी सोच में बदल रही, उसकी सोच भी बदल रही है। हमें नहीं पता कि प्रस्तावित बिल में क्या वास्तव में है, क्या है। उम्मीद कर रहे हैं कि cryptocurrency को रेगुलेट करने के लिए सरकार के बिल लाने के प्रस्ताव से एक प्रगतिशील क्रांति होगी। अब यहाँ पे एक सवाल और किया गया कि क्या आप कहेंगे कि भविष्य अच्छा है, ठीक है। यहाँ पे एक सवाल और किया गया कि क्या आप कहेंगे कि मतलब भविष्य अच्छा है इसका। तो आशीष जी ने क्या कहा कि सबसे पहले मेरी राय पक्षपात वाली है क्योंकि हम एक क्रिप्टो कंपनी चलाते हैं। हमारा मानना है कि क्रिप्टो से फाइनेंस इंडस्ट्री और कंपनी में फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर में बदलाव हो सकता है। अभी तक हमें प्रस्तावित cryptocurrency बिल के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। समझ रहे हैं दोस्तों, ज़्यादा जानकारी अभी किसी को नहीं है, बस ये न्यूज़ चैनल वाले हवा हवाई में अपनी टीआरपी बढ़ाए जा रहे हैं और कमाए जा रहे हैं, ठीक है। सरकार यह समझती है कि क्रिप्टो इंडस्ट्री बहुत बड़ी हो सकती है। वे मुख्य तौर पर निवेशकों के नुकसान पहुंचाने की आशंका वाले भ्रामक विज्ञापनों जैसी चीज़ों से चिंतित हैं। हमें सरकार को क्रिप्टो के फायदे और नुकसान के बारे में बताने और इंडस्ट्री को खुला रखने के साथ इसके गलत इस्तेमाल से बचने की बचने में भी उनकी मदद करने की ज़रूरत है। हमें उम्मीद है कि प्रस्तावित बिल इंडस्ट्री और क्रिप्टो निवेशकों के लिए सकारात्मक होगा। क्रिप्टो को स्वीकृति मिलना ही हम सभी के लिए एक बड़ी उपलब्धि है। क्रिप्टो रेगुलेशन पर एक बिल लाना सरकार के लिए भी मुश्किल है क्योंकि हर दिन एक बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट सामने आ जाता है। एक रेगुलेशन बनाने का मतलब ऐसा बिल लाना होगा जो न केवल अभी बल्कि पाँच वर्ष बाद भी कारगर होगा। बिल को बिल में क्रिप्टो को को एक वर्ग में रखा जा सकता है और यूजर्स की सुरक्षा और इनोवेशन को बढ़ावा देने में मदद के लिए एक चरणबद्ध तरीके से क्रिप्टो को रेगुलेट किया जा सकता है। अगर क्रिप्टो पर बैन लगता है तो क्या होगा? ठीक है, क्रिप्टो पर पूरी तरह से बैन लगाना टेक्नोलॉजी के जरिए और उसके नज़रिए से काफ़ी मुश्किल है क्योंकि प्रत्येक चीज़ आपस में जुड़ी हुई है। एक्सचेंजों या क्रिप्टो को बैन करना समाधान नहीं है। इसके संचालन के लिए एक रूप एक रूपरेखा बनाना एक आदर्श समाधान हो सकता है। अगर बैन लगाया जाता है तो सरकार को यह सोचना होगा कि खुदरा निवेशकों ने क्रिप्टो में छः अरब डॉलर से अधिक का निवेश किया हुआ है। ठीक है, तो ये यहाँ तक की बात हुई। और इसके बाद से फिर क्या पूछा गया कि पब्लिक और प्राइवेट cryptocurrency के बीच में क्या अंतर है। ये चीज़ आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा सवाल किया था, तो चलिए मेरे ज़रिए से और आशीष जी के ज़रिए से भी आप इसको जान लीजिए कि पब्लिक और प्राइवेट cryptocurrency के बीच में अंतर क्या है। तो देखिए दोस्तों, पब्लिक और प्राइवेट cryptocurrency सरकार की क्रिप्टो की के लिए एक व्याख्या है। इस इस बारे में हमारे पास अभी तक कोई स्पष्ट परिभाषा नहीं है। यह व्याख्या पूरी तरह हमारी है। पब्लिक ब्लॉकचेन में इकोसिस्टम में यूजर हिस्सा ले सकता है और इंफ्रास्ट्रक्चर में एक बदलाव कर सकता है। प्राइवेट ब्लॉकचेन कुछ एंटिटीज़ के बीच बनाई गई एक ब्लॉकचेन हो सकती है। सरकार की समझ एक ब्लॉकचेन को जारी करने पर आधारित हो सकती है। पब्लिक और प्राइवेट कंपनियों को स्वीकृति देने के तरीके भी समान, ठीक है, तरीके के समान होंगे। तो ये थी जानकारी आप लोगों की। क्या अभी क्रिप्टो को खरीदना या रखना या बेचना चाहिए? अगला सवाल जो उनसे पूछा गया कि क्रिप्टो को इस समय खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, उसको रखना चाहिए मतलब होल्ड करना चाहिए या बेचना चाहिए, क्या करना चाहिए? तो इस प्रश्न का उत्तर देते हुए आशीष जी ने कहा कि ये बहुत मुश्किल है, मार्केट में अभी काफ़ी अनिश्चितता है, हमने अभी तक प्रस्तावित crypto bill नहीं देखा है। हमारे अनुभव से हम जानते हैं कि सरकार में लोग क्रिप्टो को अब सकारात्मक नज़रिए से देख रहे हैं, हालांकि कुछ आशंकाएं भी हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि अपना फैसला खुद करें, ठीक है, लेकिन आपका फैसला इस पर आधारित नहीं होना चाहिए कि कल क्या हुआ था। हमें उम्मीद है कि हमारे पास और जानकारी होगी जिससे निवेशक एक समझदारी वाला फैसला ले सकें। हमें तथ्यों के सामने आने का इंतज़ार करना होगा और तब तक अपना फैसला आप खुद कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये ये कुछ बातें थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ और ये कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। कॉइन स्विच के जो है ये आपके सीईओ हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो कॉइन स्विच के ये सीईओ हैं, ठीक है, आशीष जी। और इनकी बातें जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं ये आप खुद से एक बार पढ़ सकते हो और पढ़ने के बाद आप लोग खुद से डिसाइड कर सकते हो। लेकिन मैं दोस्तों आप लोगों को अगर मैं अपनी पर्सनल राय दूं और मैं अपने क्रिप्टो की बात करूं तो मैं उसको कहीं भी अभी हटाने वाला नहीं हूं जब तक कि सरकार के द्वारा कोई कानून या कुछ भी नहीं लाया जाता है। मैं इस न्यूज़ चैनल या इस किसी भी यूट्यूबर या किसी के भी कहने पे मैं यहाँ से अपना एक रुपया भी हटाने वाला नहीं हूँ दोस्तों, ठीक है, क्योंकि यही एक जो है यहाँ से हम अपना पैसा बनाते हैं, हम अपने तरीके से हम इसको कर सकते हैं, जहाँ पे हम ना कुछ ना कोई इधर उधर करते हैं, ना ही किसी तरीके का कोई चोरी चोरी चकारी करते हैं। जो भी पैसा है वो अपने इंडियन इंडियन करेंसी है, उसको हम अपने वजीरेक्स पे रखे हुए हैं या बाइनेंस पे रखे हुए हैं। हाँ, अगर सरकार को टैक्स वगैरह चाहिए होगा तो हम लोग टैक्स वगैरह भी पूरी ईमानदारी से देंगे। अब इसका मतलब ये नहीं कि सभी एक्सचेंजों को बंद कर दिया जाएगा, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, कुछ भी ऐसा नहीं होने वाला है। ठीक है दोस्तों, हम बाकी समय के आ, आ, अन, अन, जो उसको कहते हैं ना कि समय के में क्या छुपा है आगे आने वाले समय में, इसको कोई नहीं जानता। लेकिन फ़िलहाल अभी तक के लिए तो सब कुछ फ्रेश है, कोई भी ऐसी डरने वाली चीज़ें नहीं है। बाकी मुझे जैसा पढ़ के लगा मुझे काफ़ी सही लगा। बाकी आप लोग भी इसको एक बार दोबारा से देख लीजिएगा, अगर नहीं समझ में आएगा तो वीडियो को म्यूट करके और केवल वीडियो को चला करके आप लोग पढ़ लीजिएगा। बाकी डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से भी इसको देख सकते हो। काफ़ी कुछ सही है और काफ़ी यहाँ पे पॉजिटिविटी मिली और शायद आप लोगों को भी यहाँ पे इसको देख करके काफ़ी अच्छी पॉजिटिविटी मिले। और अगर आप लोगों को ये वीडियो सही समझ में लगी होगी तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा। इस तरीके की और न्यूज़ आप लोगों के लिए मैं लाता रहूँगा। डेली मैं एक वीडियो कोशिश करता हूँ कि आप लोगों के लिए बनाऊँ ताकि आप लोगों के अंदर धीरज बना रहे। ठीक है, तो वीडियो को लगातार देखते रहिएगा और चैनल के साथ बने रहिएगा। इसी के साथ हम अपनी वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद।